चुनाव राज्यों के और मुद्दे राश्र के ये बात हम क्यों कह रहे हैं असल में चुनावी जोड तोड समी करण जाती और मजहभी गोल बंदी के सियासी शोर हर तरफ सुनाई दे रहे हैं और इसी शोर में दब गई है आम लोगों की आवाज गायब हुए हैं तो आम लोगों के मुद्दे गायब हुए हैं हाँ चर्चाएं खूब होती हैं पक्ष हो विपक्ष हो सभी एक दूसरे पर हमला जरूर करते हैं विकास के वादे काम के दावे सब सुनने सुनाने की बाते हैं लेकिन अब इस दौर में चुनाव का रंग रूप थोड़ा सा बदलता नजर आ रहा है राज्यों के मुद्दे जो सबसे पहले होने चाहिए वो गायब है हर्याना के चुनाव में राफेल की तारीफ की जाती है महराश्ट में कश्मीर सिधारा 370 हटाने की कसीदे कहे जाते हैं हाँ बेशक ये अच्छे कदम है और देश को मजबूत करने वाले फैसले भी है लेकिन क्या आपको ये नहीं लगता कि पहला कदम उनकी जरूरतों को पूरा करना होना चाहिए जिनके सामने आप वादों की जड़ी लगा रहे हैं ऐसे ही कई सवालों को लेकर आर नाइन टीवी पर आज बड़ी बहस में मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ श्वयता भट अचारया चुनावी मुद्दे क्या होने चाहिए कैसे होने चाहिए इन सब पर हम बात करेंगे लेकिन उससे पहले आईए नज़र डालते हैं इस रेपोर्ट पर हर्याना और महराश में चुनावी शोर अपने चरम पर है सियासी सरगर्मी तो जोरों पर है बयान बाजियां भी खूब हो रही है लेकिन वयानों में उठ रहे हैं मुद्दो को सुनकर एक सवाल जहन में जरूर खड़ा होता है कि चुनावी प्रचार में क्या राज्यों के मुद्दो को भूल कर पार्टिया अब राश्य मुद्दो को भुनाने की कोशिश में लग गई है जहां रक्षा मंत्री राज्या सिंग अपने चुनावी भाषण में राफेल की सवारी करते नजर आए तो राहूल गांधी ने चुनाव में किसानों और बेरोजगारी के मुद्दे न उठाना ही सियासी हमले का बहाना बना लिया मैं पेरिस आया हूँ तो फाइटर प्लेन से बड़ा सस्त्र और कोई दूसरा नहीं हो तकता क्योंकि मिसाइल भी लेकर चलता है और मिसाईल लेकर चलता है और ऐसा वो प्लेन है ऐसा फाइटर प्लेन है कि हवा से हवा में मारता है और हवा से जमीन पर भी मारता है अब इससे बड़ा और कोई हथियार हो नहीं सकता मोधी जी कॉर्बट पार्क जा रहे हैं कॉर्बट पार्क की बात होगी चलो भई आज 370 की बात करो चलो भई आज जम्मू कश्मीर की बात करो अले भाई रोजगार की बात कब करोगे किसानों की समस्य की बात कब करोगे हरणा और महराष्ट के राजस्तर के मुद्दों को पीछे रखते हुए सभी बड़ी पाचियों के नेता राष्ट की बातों को समझाते नजर आ रहे हैं देश के ग्रीमंत्री अमिश्या अपनी चुनावी रैलियों में आतंकवाद और धारा 370 से राज्जी की सियासी बिशाते नजर आए आप सबने मोदी जी को इस देश का प्रधान मंत्री बनाया पहले ही सत्र में दारा 370 को हटा कर हमारे कस्मीर को भारत का अभीन अंग बनाने का काम जाहिर है मुद्दों से रोजगार, किसान, स्वास्त, सडक मानू जैसे घायब रहे हैं चुनाव राज्जी के हैं मुद्दे लोगों की आम जरूरतों से जुड़े हो सकते हैं हाँ ये सच है कि सरकार ने पाकिस्तान से लेकर आतंकवाद के खलाफ जो कुछ भी किया वो सराहनिय है कश्मीर से दारा 370 हटाना, वहां इंसाफ दिलाना बेशक काफी बड़ी बात है लेकिन हर्याणा और महराश के चुनाव में जनता के राज्जिस्तार के मुद्दो का जिक्र ज्यादा होता तो बात अलग हो सकती थी ब्यूरो रिपोर्ट आर्नाइन टीवी ऐसे में आर्नाइन के कुछ सवाल हैं, उन सवालों को आपके सामने रखते हैं क्या राज्यो के चुनावी मुद्दो से भटक रही है पाटिया क्या राश्य मुद्दो पर ही होंगे सभी चुनाव क्यो बिजली पानी स्तडक राज्यो के चुनावी मुद्दो से गायब है तीन सो सतर और पाकिस्तान क्यो बन गया है चुनावी मुद्दा तो ये वो सवाल है जिनके इर्दगिल आज हमारी चर्चा जो है वो घुमेगी हमारी जो पैनलिस्ट है उनसे आपको इंट्रड्यूस करा दू हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद है कॉंग्रस के लीडर नसीम खान रेनू भाटिया बीजेपी की प्रवक्ता हमा तो रेनू भाटिया जी जवाब आप ही देंगी ये 370 और पाकस्तान का मुद्दा क्या चाया रहेगा महराश्ट और वधान सभा के चुनाओं में या वहां की जो लोगों के लोकल मुद्दे हैं उनको भी उठाएगी वीजेपी देखिए श्वेता ये बहुत अच्छा सवाल आज आपने अपनी डिवेट में रखा कि ये मुद्दे राश्ट्र हैं या राज्ये के हैं देखिए राश्ट्र में कितने राज्ये हैं और वो राज्ये सभी हमारे हैं उन्हीं में हम निवास करते हैं और हर राज्ये के बहत विदेश का राज्य है क्या उनमें धारा 370 से रिलेटेड लोग नहीं रहते आप तो राश्ट की बात करते हैं विदेशों में धूम देखिये ना धारा 370 की कितनी है तो आप इसको मुद्दा चुनाओ का कहें या इसको राज्य का मुद्दा कहें उससे कोई फरक नहीं पड और आप अंदाजा नहीं लगा सकते कि इस 70 साल के इस जो नासूर जो बना हुआ था हमारे देश में उससे हमें कितनी खुशी है इसलिए अपने राज्य के मुद्दों का मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई डिक्रेंशेट होना जाए हम भी धारा 370 हो पाकिस्तान हो आतंक आते जी है वो डिफ्रेंट नहीं होगी क्या ह्यान में भी धारा 370 हम बोलेंगे और महराश में भी धारा 370 बोलेंगे हर्यानामे Pakistan कि सतिती कि हम बात नहीं करेंगे बीजेपी का खुद का बादा था मैम कि 24 घंटे बिजली दी जाएगी कहा दी गई बिजली पूरे पर दे प्रदामंसरी को कहना पड़ रहा है है कि हम पाकिस्तान का पानी रोकेंगे और में क्यों नहीं कहना चाहिए हाला की हाला की सरकारी नौकरी देने में थोड़ी सी पारदर्शिता जो कहती है लेकिन ग्राउन लेवल पर अगर हम कहें थोड़ा सा सुधार जरूर हुआ है यह मैं मानूंगी लेकिन क्राइम रेट अभी भी देखे तो जिस तरह से बलातकार के मामने सामने हैं पिछले पात सालों में नशा खोरी देखे जिस तरह से चुनौती बनाऊ है इस पर बात ही नहीं होत है और उसी वज़ा से 75 पार हम आएंगे सर आप तक आवाज पहुंच रही है कि पुछना चाहूंगा रेनू बाटिया की से जी आप बिलकुल आवाज पहुंच रही है कि आप आप ये बताईए कि आप बात करते हैं कि धारा 370 ये बड़ी खुशी की बात है विए आप तस कास्मिर से हैं और दारा 370 अकाती गई लेकिन मैं ये पुछना चाहूंगा आपसे किया दारा 370 रियाना वासियों को खाने के लिए रोटी दें क्या क्या दारा 370 रोजगार देंगी क्या दारा 370 खेत में पानी लगाएंक या दारा ना 6370 विपारियों के लिए कुछ करेगी रेनुबाटिया जी आज हाई चुनब होना चाय था हुआ हुआ यहा रेल्श कोई मुद्ध कर लिए बात ने करी आपके मंतरी जी अम्ने सेंट्र के मंतरी यहाँ पर आते हैं और बात 근데 हैं कि हमने आ तहीं कि अपने हैं डारा्य तिंसों सट्रप्र खतम की इसका कोई असान नहीं किया क्योंकि हर्याना ने भी आपको 10 सीट दी थी और 10 सीट इसलिए दी थी के भी आप देश के लिए कुछ करें लेकिन हर्याना में आपको लगन कानी पर जाएंगे आप पूरी बात उने दिजिए आप मुझे बता लिए आप एक ही मुद्दा उठा लिजिए बिजली का मुद्दा मैं उठा रहा हूं कि आप बताईए बताईए कुंसा जिला है एक बिजला कोई बता दीजिए कि वहां पर हमारी चोबिज गंटे बिजली चलती है पलवल नू होडल हथीन कौनसा ऐसा छेत्र है जहां पर नहीं है बिजली 18 गंटे से उपर बिजली है हर ज़दा पर और दूसरी पाद आपने कहा कि धारा तीन सो स सब्सक्राइब को फाइदा देता है मैं आपसे पूछना चाहती हूं कि आप जब कसी और फावड़े लेकर गए ते उससे क्या जनता को आपने पानी दिया आपके वो कसी और फावड़े जो आप लेकर गए थे नैन साहब आप बताएब अपनी बात सा जवाब दीजिए न सरकार अपकी सब्सक्राइब कि यह तो गोला गिरे उस पाटी आप तो प्लाव दे चुका है अपके जब आरोप लगती है विपक्षी पाटियों पर थे नियुद बाताएब नहीं साब एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट नसीम खान से मैं जरा सवाल पूछ लूँ की यह जो विपक्ष का रोल क्या होता है सर क्या आप मुद्दे नहीं उठाएंगे अगर बीजेपी राश्य मुद्देव को हथियार बनाकर चुनाव लड़ना चाहती है तो विपक्ष भी उनी के पीछे चलेगी गुगली फेक रहे हैं और आप क्या कर रहे हैं कैच कर रहे हैं मैं तीवी नाइन को धन्नवाद देता हूँ कि उन्होंने इन दोनों राजिये के चुनाव में अखास कर पूरे देश के अंदर जो चुनाव हो रहे हैं उसमें बहुत महत्तपोर मुद्दा जो और दिगर टेलिविजन चैनल है समाचार चैनल जो पूरे दिन राम अंदिर 370 और लोकल मुद्दो को भटा परके उनकी मदद करने का काम कर रहे हैं वाजपकी उस से एक अलग हट करके है आपने जो है लोकल मुद्दो की बात की रही बात इसकी हम लोगों पता है कि भारती जन्ता पार्टी ने घ्राउंड पर काम नहीं किया है लेकिन पता चलता है क बहुत अच्छा कि आपने कांग्रेस पार्टी का इसमें सिर्फ एक मतभेद था कि आपने हटाने का तरीका जो है वो गलत था हटा दिया ठीक है कोई बात नहीं हम आपका स्वागत करें लेकिन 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 आपने को यह तरीका क्यों नहीं अद्माया यह हर्याना का चुना अधिया राष्ट का है कि आप सारे पासा मैं पूर्प सवाल का जवाब देने को तयार हूं मेरी भाज़पा की प्रवक्ता को मेरी बहुता को बढ़ा सबर रखना चाहिए यह मोदी जी और अमित सहा की तरह दूसरों की जिस्ते नहीं है अपने मन की बात सुनाते हैं आप थोड़ा सुनिया आपको टाइम मिला था आपने नेन साब कभी समय हत्यानी की कोशिश की आप मेरे भी अधिकाव में रहे हैं यह चुनाओ लोगों की मूल भूत सुधाओं का चुनाओं है यह दराष्ट का चुनाओं नहीं है आप 370 की बात कर चुके थे आप लोग स नीचल पा रहे हैं आप लिए तो आपने क्या बात किया अपने क्या बात किया आपने जो केजरिवाल के रहे हैं यह दिल्ली में उन्हीं का फॉमल ठाके चेप दिया बिल्कुल अपने संकल पत्र में उन्हीं चीजों का आप लोग यह नहीं समझ पा रहे हैं कि अगर बीजेपी राश्र मुद्ध उठा रही है भाई उसके पास प्रॉफिट लेने के लिए पॉलिटिकल बेनिफिट लेने के लिए यह मुद्ध है आप भी पीछे पीछे क्य पाइटी ने उसके लिए यह नहीं सब्सक्राइब कर दो दूसरे पर आलों कि रावनीत कर रही है दूसरी तरफ जेजेपी के बैठे हैं वो भी क्या रहे हैं अब आप वही काम कर रहे हैं जो आप रेनु भाटिया को कह रहे हैं एक है मिश्राजी क्या आपको नहीं लगता है कि बीजेपी के अपनी स्ट्राइजी हो सकती है क्योंकि ये दो मुद्दे हैं और पॉलिटिकल बेनिफिट उन्हें मिलना चाहिए तो शायद वो यूज कर रहे हैं लेकिन तमाम जो विपक्षी पार्टिया है महराश्ट की भी हम बात कर ले अभी मैं जाओंगी शिवसेना के संजे दिवधी भी जुड़े हुए क्यों मुद्दे नहीं उठ रहे हैं सर्मुद्दे गौन क्यों हो जा रहे हैं और क्यों विपक्ष यहां पर कमजोर हो जा रहा है इन मुद्दों को उठाने में देखिए शुइता मैं आपको बता हूँ हर पार्टी का अपना अपना रणनीत होती है अपनी अपनी स्टेड़ी होती है बीजेपी को लग रहा है जिसके पास जो है वो वही तो श्रस्त्र चलाएगा अगर बीजेपी किसी मुद्दे को हाइलाइट कर रही है तो उन्होंने क सोचा होगा रिसर्च किया होगा कि इस मुद्दे का असर होगा इससे हमें ज्यादा वोट मिलेगा सेम कंडिशन विपक्ष की है देखिए अब विपक्ष किन चीजों पर बात कर रहा है जिन चीजों पर बीजेपी बात कर रहे है विपक्ष उसको टची नहीं कर रहा है और सारी पार्टियों का फोकस होता है कि हम चुनाओ जीते, कोई हारने के लिए नहीं लड़ता है, जहां से उनको ये दिखेगा कि हम इस तरीके से जी सकते हैं, वो करेंगे, विपक्ष की अपनी रणनीती है, बिजेपी की अपनी रणनीती है, देखना ये है कि कौन जीतेगा, अगर विपक्ष जीत जाती है, तो हम ये बोलेंगे बाद में किया बाई, इनके मुद्धे effective थे, प्रभावी थे, बढ़िया थे, जनता ने accept किया, आपके मुद्धे कितने भी अच्छे हो, लेकिन जनता को प्रभावीत नहीं कर पाते हैं, वोट में convert नहीं होता है, तो उ लोकल मुद्धे हैं, काम किये या नहीं किये, उससे ज्यादा आसर पड़ेगा हमारे नेशनल मुद्धों का, विपक्ष अगर लोकल मुद्धे उठा रही है, कि ये काम नहीं हुआ, ऐसे नहीं हुआ, तो उसकी मजबूरी यह है, कि चुकी आप सत्ता में हो नहीं, तो आपको काम करने का मौका मिलता नहीं है, तो आप क्या बोलेंगे, आपके पास option एक ही रह जाता है, कि सत्ता पक्ष में जो है, उसको क्रिटिसाइज करें, उसके क्रिटिसिजम को ही, उसका मुद्धा बनाया जाए, बिजेपी अगर विपक्ष में होगी, तो बिजेपी का जैसे, तो कह सकते हैं कि राजनीती की भाशा और परिभाशा दोनों अब बदलती जारी है, बदलने, इसके पीछे हजारों साल का इतियाज देखें, मैं बोलता हूँ, भारत एक बड़ा भावना प्रधान देश है, आपने देखा होगा, तो लोग सभा का इलेक्षन तो इ 15-15 साल इनों ने किया है, इसका एक best example है, श्रीमती इंद्रा गांधी की जब हत्या हुई थी, तो इतना बड़ा बहुमत जो आया था, वो एक भावना के कारणा आया था, यह आज से नहीं है, यह चलता आया है, इसके पहले भी आप देखिए, हमनों बने भावना प्रधान संजदी वेदी, क्या आप भी राश्र के मुद्दों पर चुनाव लेंडे के लिए तयार हैं, या फिर महराश्च की बात होगी, विदर्व की बात होगी, मराटवाडा की बात होगी, कौंकन की बात होगी, नौर्थ महराश्च बात कर ले, उसकी बात होगी, संजदी प्रश्में काम किये हैं जिसकी वज़े से आथ मांदी आदी ठाक रहे थी हमारे मुपनुपी बन रहे हैं वुजेपी मतस्ते दूसरी बार चुरुबात अरे सर इस पर तो आपती है वीजेपी तयार नहीं है सीटों के बटवारे में देखने को मिला था क्या क्या बात कर रहे संजे दिवेदी साथ अरे सर अभी पी रेनु भाटिया यहीं बैठी है स्वेता जी पूरे हिंदुस्तान में ऐसा गड़मन में भाटिया होगा पूरे पास साल इनुने एक दूसरी पर जूते चलाएं और अभी चुलाओ को समय में भी मुख्यमंत्री को लेगे इनमें में चाहिए चाहिए आरे में सारे पेड़ कटवा दो चाहिए सुप्रीम कोर्ट इन पे जो हतियार चलाए चाहिए इनको एखलाब पब्लिक रहे तीन सो सत्तर पे रहे कुर्सी चाहिए और उस कुर्सी पे कोन बैठेगा इसका जूतम पत्रा अभी संचे दिवेदी मतभेद दिख रहा है बीजेपी श्यूसेना में मतभेद दिख रहा है इस पर्ष क्रूप से दिखाई दे रहा है कि महाराज की जनता जिने वोग देगी वो एक दूसरे पर जूता चलाएंगे मैं देखे तो संचे दिवेदी आपके सामने के रहा है कि हमारा अदित चाकरे होगा ये कैसे ये तो ये डालमा में से कॉंग्रेस वगर आप देखे महारास्त में चुनाव शुरू हने के पाले कॉंग्रेस के किन किन निताओं ने हरियाना में बीजेपी में ये सारी पार्टियों का है कुछ ने कुछ कमिया रहती है किसे में विलह होने जा रहा है कहाँ से स्टेट्मेंटायथा मीडिया में विले होने जा रहा है, क्या कहाता है शरत पवार ने, बयान फिर से सुनवा दे, क्या कहाता है शरत पवार ने, नसीम खान, ये तो सभी पार्टियों का यह आल है, मैं तो कह रही हूँ, संजे दिवेदी को, रेनु पार्टिया बैटी है, आप कह रहे हैं, मुख्यमंतरी आप सब सवाज सेवा करने के पाथ चुनाव हो रहा हैं कारे संजेर दिवेदी साब हमने तो कहा कि कॉंट्र वर्शल बाइट मत दीजिए एक साथ है ना सार गडवन्दन है ना तो फिर ऐसी बाते क्यों कहा रहे हैं विदर्व में किस परवक्ता के नाते सक्षम हो ये हमारे सीनियोरिटी का महराश में मैं अगर किसानों के आत्महत्या के आकड़े सार बरते जा रहे हैं अगर हम रिपोर्ट्स देखे तो सूखा ग्रस जिस तरह से इलाका है इस बार जाके पानी बरसा है तो थोड़ा बहुत रिलीफ कह सकते हैं मिला है लेकिन जब बारिश होती है तो सबने मुंबई का हाल देखा है मराथ वाड़ा की बात कर ले विदर्व की बात कर ले कुमकण की बात कर ले प्याज के जैसे दाम घड़ते और बढ़ते तब हमने हालात देखे इन सब मुद्दों पर बातचीत नहीं हो रही है बुद्दे जो है वो राश्र के उठते हैं और ये जो कलह दिख रही है सामने में बैठके कलह दिख रही है कि मुख्यमंत्री का दावेगार कौन किसे मिलेगा अरे सर आप बोल रहे हैं कौन उठाएगा सर मुद्दे आप पताईए किसानों कि आत्म हट्या ग्राफ दिखा दो सर सर ये ग्राफ भी देख लेजिए सर ग्राफ देख लेजिए किसान इतने जो आत्म हट्या कर रहे हैं 5 साल में क्या किया आपने 5 साल में क्या किया सरकार किसानों का रिण माफ करने के लिए कौन बात करेगा आप अपने संकल्प पत्र में वीर सावरकर को मांग करते कि भारत रखन दिया जाए विपाक्ष जो है विपाक्ष पूरी तरह से बिखरा हुआ है और ये जो पाटी की लगाया राज्यों में दद्धन को लेके दिखती है इसमें भी कहीं लड़ाई नहीं है विपाक्ष पूरी तो कोट नहीं करें लेकिन यह मुद्धन को बहुत अच्छी तरीके से सुलजा लेते है डैमेज कंट्रोल इंका अच्छा है विपाक्ष में जो डिस्पीट होता है वो पाले तो वो मिले होते है वो डिस्पीट होते है इस लेवल तक पूछ जाता है कि वो एक नहीं हो पाते है और अपनी ये पार्टी का जो internal dispute होता है वो भी उनको damage कर जाता है इसका फायदा देखिए मैं बार बार बोलता हूँ कि राजनीत में किसी एक पार्टी का कमजोरी जो होता है वो उनके विपक्ष का उनके राइवल के लिए सबसे बड़ी मजबूती होती है जो आपने बोला क कि विपक्ष बहुत बटा हुआ है बड़ा कमजोर है तो इसका सबसे बड़ा फायदा किसको मिलता है बीजेपी को मिलता है और नेचुरल फायदा मिलता है कहीं न कहीं जीत में एक बहुत बड़ा कारक यह है कि विपक्ष युनाइट नहीं है या बड़ा कमजोर है नो इसमें भी बेटर है इनकेंप्रीजन और विपक्ष की किसी पार्टी से तो इसी लिए वह अच्छा परफॉर्म कर जाती है मैं इसमें सहमत नहीं हूँ क्योंकि मैं विपक्ष का नेता आज हम डिसकस नहीं कर रहे हम तो यहीं कर रहे हैं कि मुद्दे कौन डिसकस करेगा शिवसेना अगर महराष्ट में उन मुद्दों को नहीं चुएगी जिससे जनता का सीधा सरुकार है तो कौन चुएगा संजेजी कौन चुएगा सरकार तो आपकी बन भी जाएगी लेकिन जनता के दिलों पर राज कैसे करेंगे सर सब्सक्राइब कर रहे हैं कि लोकल मुद्दे कौन चुएगा नसीम गांदी जी एक अकेले नेता इसे थे जिन्हों ने कहा मन की बात निक काम की बात करना आपके पास और नेता का है चुनाओ राज्यों के मुद्दे राष्ट के अब अगर बीजेपी क्योंकि महराश्ट और हर्याना में दोनों जगा बीजेपी की सरकार है तो इस्ट्राइटी बीजेपी की जो है वो ये हैं कि तीन सो सत्तर तीन तलाक हो आतंकवाद हो इन तमाम मुद्दों पर उनको पॉलिटिकल बेनिफिट मिले और अगर ये स्ट्राइटीजी है भी तो इसमें कोई दो राय नहीं कि ये उनकी स्ट्राइटीजी हो सकती है वो आम टॉपिक पर ना बात करके इस पर बात करना चाहे लेकिन विपक्ष अगर दोनों जगह हम बात करें तो दोनों जगह विपक्ष में बिखराओ देखने को मिल रहा है और विपक्ष जो है उन मुद्दों को नहीं उठा पारी है जो जनता से जुड़े हुए है अब इसका पॉलिटिकल बेनिफिट किसको मिलेगा तो क्या मु जो कि जनता जुड़ी हुई है नसीम खान आप जिस तरीके से कह रहे थे कि विपक्ष कमजोर है बिखरा हुआ नहीं हर्याना में क्या हुआ सर ये जो इतना धरना प्रदर्शन इतने धड़े देखने को मिले वह लग कितने धड़े हैं और उसके बाद आकरकार हुआ क्या टिकट बिख गए ये हो गया कुमारी सलजा भुपेंदर सिंग उड़ा कितने में डिवाइड है सर ये धड़े तवर तो चले गए चोड़ दीजे उनको बाहर जाके चीखने लगे चुनाओ से पहले जब चुनाओ में टिकट बढ़ते हैं हर पार्टी के अंदर क्या महारा पार्टी का ये मुश्किल यही है सर्फ नसीव खान मुश्किल यही है क्या आपके नहीं है और इसता फायदा रेनु भार्टी उनकी पार्टी उठाती है सर स्वाभाविक प्रक्रिया कहके अरे नहीं सर दिलबाग ने हर्याना में कॉंग्रेस जिस तरह से साथ के रही है जिस से धरों में बटी हुई है और दिलबाग में किसानों की बात कौन करें ने क्या कुछ दिलबाग में दिलबाग में दिलबाग में दिलबाग में आप लोगों के लिए तो लोकल मुद्धे काफी अहां हो जाते हैं दिलबाग में दिलबाग में लोकल मुद्धे उस पारी यह बीजेपी हो कॉंग्रेस हो मैं बेनी बीजेपी और कॉंग्रेस के पास कोई मुदा नहीं हरियाना में उठाने के लिए क्योंके बीजेपी ने पाच साल के अंदर जो हुआना की जंता को चुसा जो नुटा और अगर आपने बहुत हैं ऐद आपको लिए तो आप सुने के कुशे करिये है आद पर दें वास्ता है वारते बारते जन्ता पार्टी के कहाँ भारते जन्ता पार्टी पादा एक सार के अंडर हम दो लाथ नोपरीय देंगे साथ के अंदर दस लाथ नोपरीयां बनती है और ये बात करते हैं बात हर्याना से बात के यह लोकर लगते हैं कैसी बात करें अरे बात सुने के इलते जान रखिए अपने बात बीजेपी जो है आप ये जनता माति को राव्याना की जनता ने नकार दिया बिलकुल कि कि अरे से बात की हर्याना ने बात का ये सकर आप ले दो करता है कि लोकल मुद्दे आक तो कमसे नम उठाएं बीजेपी और को राश्यस्तर की पार्या है लेकिन आपके लिए हर्याना का चुनाओ बहुत महत्पूर हो जाता है ऐसे में लोकल मुद्दे क्यों उठा नहीं पा रहे हैं अच्छे तरीके से क्यों बीजेपी 75 पार का नारा दे रही है और वही पर आपके साथ आप 370 और पाकिस्तान के मुद्दे को इंक्यास करा रही ह लोकल मुद्दे हमें कौन से नहीं रखे हमारा आप गोशना पत्र पढ़िए गोशना पत्र में हमें जितने हैं जितने हैं आपका तो काम परिवार पत्र से शुरू होटा है अगरे विरुजगारी है तो अहियाना में है वो मुतहम उठा रहे हैं आपकी तो पुझे पुझेट देरे लेकिन वह बता को दिल्गार नेवारा आपके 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 तोड़ी जातर हुई है तो अगरे बताए आपके मुख्या कहां पड़े है ठाइम रेज देमान सकती हूँ लेकिन स्थिती थोड़ी बहतर हुई है रोजगार के मुद्दे पे स्थिती थोड़ी बहतर हुई है यह आप माने यह ना माने आकड़े यही कहते है हम लेगे ने फार दर्शिता से जिमना भी रोग जार दिया थोड़ा दिया ज्यादा दिया पार दर्शिता से दिया कोई योग नहीं कह सकता आपके विद्धिया किसी नहीं कर सकते हैं अब ऐसे में बीजेपी की स्ट्राटीजी डिफ्रेंट हो सकती है क्योंकि उसे दुबारा रिपीट करना है और उसने काम भी किया है तो वो काम हाला कि उस लेवल तक का काम नहीं हुआ जो वादे किये थे वो पूरे नहीं निभाय है लेकिन राश्य मुद्दे और लोकल मुद्दे जो उन्होंने काम किया है इन दोनों को कहकर बाते करकर वो शायद सत्ता में रिपीट होना चाहे लेकिन ये जो बिखराओ कॉंग्रेस हो चाहे लोकल पार्टियां हम देख ले कि जिस तरीके से इन्हें मुद्दे उठाने चाहिए ये भी कही न कहीं विफल रह रही है उन मुद्दों को इन कैश कराने में शिवशेना भले बीजेपी के सपोर्ट में है गड़बंधन में है लेकिन शिवशेना को भी क्या उस तरीके से मुद्दे नहीं उठाने चाहिए जो वहां के महराश के लोकल मुद्दे है वो भी कह रही है 370 पर अगर बीजेपी कह रही है तो क्या गलत कह रही है नहीं देखिए मैं बताओ जब भी स्टेटजी बनती है न तो मिक्स होता है पूरा ऐसा नहीं अब चुकि बीजेपी नेशनल इस्तर की पार्टी है तो उसके पास बहुत सारे मुद्दे हैं अगर उन्होंने बियार में या यूपी में कोई अच्छा काम आप इलेक्शन को चीजें हुई है उसको दिखा के जीत लिया लोग भी उसी तरह की भाशा नहीं मैं कोई भासा नहीं अरे देखिए अच्छी आप मानेंगे मैं अगराप इंडिया इंडिया मैं भी चौहती थी दिया नहीं भी धी चाहती थी कि हमारे सारी करत्रे में उन्हें जवाब बिलना चाहिए यह मजबूती होती है और यह विपक्ष की कमजौरी है अब विपक्ष की कमजौरी में गला जाकर दूसरे देशों में भी इस तरह की अपमान जनक बाते करते आपने देश को लीति बहुत होच्षियारा नहीं सब्लानी पड़ेगी क्या से बचाग, कैसे डेंट को कैसे आटैक को मैनेज करें। दो चीजे देखना है कि जो BJP अटैक कर रही है उसको कैसे मैनेज करेंगे, सेल्स डेंट को कैसे करेंगे, फिर इन दोनों के ऊपर आप BJP के ऊपर USP क्या देंगे, अप जब आयेंगे छोटे हैं या बड़े हैं, अईडिस्नल बेनिविट कैसे देंगे, ये सारी चीजे देखकर के दो तीन अस्तर की चार अस्तर की स्ट्रेटजी ये बनती है बीजेपी इसमें देखे बीजेपी का अभी जिस हिसाब से इनका राज है सब जगह न ये तो जारखंड में भी कोई बढ़िया काम हुआ है महारास में भी हुआ हर जगह एक्जामपेल दे सकते हैं इनके बकट्स में बहुत सारे जो है चीजे हैं जो बताने के लिए शिश्वेना की बात मैं और कर लूँ देखें बीजेपी और शिश्वेना की आइडियोलोजी इतनी क्लोज है न ये भले रोज लड़े लेकिन ये लड़ाई घर की है कोई भी जीतेगा अल्टीमेटली मतलब दोनों एक रहेंगे कौन मुख्यमंत्री बनेगा कौन नहीं बनेगा ये बाद में डिसाइड हो जाएगा साथ नहीं शोड़ेंगे डिस्प्यूट है वो मीडिया में आते रहेंगे क्योंकि दोनों को पता है कि एक दूसरे का अस्तित Mage तो दोनों से है महारास्त्रा में अगर बीजेपी को चाहिए तो शिश्यना चाहिए बीजेपी को अपना अस्तित चाहिए लेकिन यहाँ पे एक important जवाले के मिश्रा जी तो ऐसा ही तो Congress और NCP के हाल है लेकिन Congress की तरफ से ऐसी बयानबाजी सामने आती है मीडिया में कि ये NCP में विले हो रहा है, NCP का विले हो रहा है, ये शरत पवार का ये बयार कि ये Congress Party के लिए कितनी बड़ी बात कह गए शरत Congress में कौन-कौन से लीडर स्टार प्रचारक है, आप मुझे बताईए, Congress से राहूल गांदी हर जगा जा रहे हैं, मैं फिर पूछूँगा, महारास्त इतना बड़ा इस्टेट है, क्या कोई लोकल लीडर नहीं है, जिला अस्तर पे लीडर नहीं है, जो थे, संजा नीरूप प्रचारक को उतारे, स्टार प्रचारक का नाम आता है, राहूल गांदी छुट्टी पे चली लाते हैं, बहुत सारे समस्या हैं, सर, जंता की समस्या कब सुनेंगे, अस्तर प्रचारक की हमारी एक लंबी लिष्ट है, जो कि आपको सोसल मेडिया पर और आप लोगों को मिल अखल यह नही नहीं है, उनको दुबारा चुन्टा बौलने की को बोलने की लिए वाच्वाट की लिए आए, वह राते है, फिक प्रचारक का झान्गरस का लोगों को बोलने नहीं देंगे, ओब मोती जी आपको रासम में भीजदेंगे, आप लिए की बोलती तो जिए नि कि हम कमजोर हैं देश कंदर हम अपने संगठन को लेकर के इस्टम संजीदा और मजबूती से काम कर रहे हैं दूसरी जहां मुद्दो की बात है कांग्रेस पार्टी 2014 से जब से चुनाओ हा रही है और उसके बाद जितने राज्य को राश्क के चुनाओ आए कांग्रेस पार्टी ने एक ही बात की है कि नरेंदर मोदी जी जो राज्य को चुनाओ में नोट बंदी की बात करते हैं नोट बंदी के बाद तीन कारण गिनवाए गए गए ते कि नोट बंदी से आपकी जो है फेक करंसी छपना बंद हो जाएगी आतंगवाद खतम हो जाएगा दोनों चीज खतम नहीं हुई उसके बाद 370 यहां पर राओल गानीजी नहीं कां मैं मन की बात करना चाता हूं किसानों की बात कोन करेगा उत्तर परदेश के अंदर 12% विजली के दामा आपने बना दिये और एक अभी SGO का पर्माना आप सुधरी एक सके जिया 300 यूनिट विजली मांस से पैसा आप पैसा आप नहीं से नहीं सर्थ उत्तर पज़ें के अभी SGO के अभी SGO के अभी SGO के लिए जिसके आप पैसे जाजा परेके अभी SGO के आप नहीं सुधरी एक सुन नहीं स्थ पूरी तरह से बाद आज रुट्या करेंगे तो आप खुद आप उच्छार रहें नेताओं को जबाद करेंगी इनके विदाइं को खुल लेकि आप अनियुटा अरियावा का जो विदाएं के मुझे वो कहला रहा है वो कहला रहा है वो पार रहें चाहिए और फायदा नहीं अब अब बोल में दिए अब लोगों को बोले दिया आप लोगों की प्रेसानी यह है जब कारें परेसानी नहीं हुआ अब अब मुझे बहुतार नहीं हुआ अब यह चाहता हूं कि आप लियान फ्री में बातार अजार रुपए है दो अजार उनुस के चिलाओं में तो दीजिए बतार जाएं कि अब परें आप कि अंदर मरती की फैक्टि नसीम खान उए हुआ हैं गारति कि तर्फ रहें हैं अरे माफ कीजे सिर आपका मंच नहीं हैं अब लोगों की नोगत्त नहीं हैं लाफॉन जाएं नसीम खान आप चिंति नहीं हैं घेंड़ पर आप सर्कार्वाब कर तों नहीं ह पीर दोन करते हैं और वागिख सब्सक्राइब बाति निदी करते हैं अब लिए पर पुलाइब पुलाइब बाटिए अन्ग्रेजियों के पिटफ़े पेजिवाइब पाकिस्तान से निदी करते हैं प्लीज ने पिर्फान का माइक डाउट या जाए नहीं अलाओ करोंगी यह डीपेट है सर यह आपका मंच नहीं है सर कि राओल गांधी के वल जाजा के स्टार प्रिचार कर रहे हैं तो आप यहां बैठ के सचार के जाए नहीं सर माफ कीजिए आपने बोल लिया नहीं नहीं आप क्या बोल ले हैं आप नहीं आपना लीजिए ना कि जब जब यह जीतेंगे आप इनको जीतने नहीं नहीं देंगे वहां फेलागाराई विल्कुल हराउंड लेबला करिए उससे बदा हो मुझे ताजूब है कि इतनी सीख अगर इन्होंने राउल गांदी को दी होती वो जैसे इनके खुद के नेता बोलते हैं कि मम्मी ने कुछ सिखाया नहीं तो शायद कुछ थोड़ा परत पड़ जाते हैं अपने का ले बताइए मोधी को भी आद कर लिए को भी आद कर लिए आप लिए तॉस्टाल कफे हैं अरे लिए आपके राजिए पर साब लें थे क्रांदे अपर आपकर करता है और उसको पर लाक्य परताइए लिए अब कल एक करवाचों के मैंदी लगाए महीला कम पर लिए अंब लिया आपके ने आफ लिए आपकर लिए वाराउब सब्सक नसीम साब बूल गए कि इतना चिलाने से डिबेटों में राहुल गांदी इनको अध्यक्ष बनाने वाले नहीं है वो अपनी मां को यह द्यक्ष बनाएंगे कि वहाँ पर मां बेटे की वह द्यक्ष बनाएंगे अपने 10 सालों में तो कम से कम लोकसभा चुनाओं में हमारी वो फलताय किन्वाते जो हमने की लेकिन जनता ने आपकी एक नहीं सुनी जनता ने देखा 53 वर्षों तक देश को बरबाद किया 10 वर्षों तक लगातार हर्याना को बरबाद किया इनकी और कौन सुनुएगा के बारे में कि बात करेंगे मैं तो यह ज़ादा गुडगाओं और फरीदाबाद यह तो नमबर वन गया है मैं पांच सालों में इतने ज़ादा क्राइम का लेवल और नशा खोड़ी यह दो ऐसे मुद्धे हैं डिस इस यू नो पीपला मिस्फेड मिस्कम्यूनिकेटेड मैं आपको बताती हूं मैं मैं यह जवाब दिया है जो आपके पास ब्लाक एंड वाइट में है दो चार छे दस आंकड़े इधर उदर हो सकते होंग मैं उनी के उपर बात करती हूं पहले क्या था कि पहले कोई भी थाना चोकी ऐसी जगा नी थी जहां महिला जाकर अपनी बात रख सकती कुछ हिच के मारे और कुछ दबाओ के मारे आज हर्याना सरकार ने 35 महिला थाने खोले पूरे हर्याना में 22 जिलों में और 10 थाने सब ज जाकर बेज जग अपनी रिपोर्ट लिखवा सकती है पहले यह रिपोर्टे नहीं लिखी जाती थी इसलिए पिछले अगले सारे cases जब जब भी हुए आप तारीखें भी गिनेंगी तो कोई 2 साल पुराना case निकलेगा कोई 4 साल पुराना निकलेगा कोई 6 साल पुराना निकलेगा ऐसे cases भी आपके साथ निकलेगे क्योंकि मैं deal करती हूं पानी की समस्या के लिए क्या क्याना पानी की समस्या मैं आपको 6,804 गाओं है हर्याणा में जिसमें राइटेस चाकर अगर आप देखें कि जब से ये कसी फावरों वाला ड्रामा खतम हुआ है तबसे भी अगर आप गिनें इस देड़ साल के अंदर तो हर गाओं की टेल त जहां तक नहीं पहुंचेगा और हर चेतर तक बिदली पहुंचेगी जहां कहीं कमी रही है प्रन्तु 18 गंट पांगी कहां तक को मिल रही है जिनर में वी सब्सक्राइब सब्सक्राइब नायान था लेलत और हर चेतर चेतर जहां हमसे पहुंचेगे यह है पेहले रेनु जी पेहले हर्याना के उपर जो करज था पर पर्शन कितना था आप देखिए कितना आपने बड़ा जहते हैं अज तो सब्सक्राइब कर देखिए और इन चीजों की बात कर देखें कि देखिए। में कभी भी कोई निश्कर्ष नहीं कर सकता दिलबाग मैंसावी का स्वक्त की कमी है लेकिन हमारा आज ये टॉपिक उठाने का के पीछे हमारी मंश्य यही थी कि राज्ज के मुद्धों में राश्ट के मुद्धे हावी क्यों है और अगर बीजेती की यह स्ट्राइजी है कि अगर आप समझ गए तो उस हिसाब से आप काम नहीं कर रहा है और ग्राउंड लेबिल पे इसी के कारण वो हारते चले जा रहे हैं जहां इन्होंने अच्छे से काम किया पब्लीक ने थोड़ा सा सपोर्ट किया रिजल्स अच्छे आए हैं मैं फोकस करूंगा कि हर इलेक्शन विपक्ष के लिए एक बहुत बड़ी गोल्डेन ऑपरचुन्टी होती है सर आप इंप्रूफ करिए अपने आपको आपका चाता हुआ कि आपने निजी चोटा सा क्लोजिंग कमेंट चाहिए अपने क्या मुद्धे टच करेंगे अभी तक तो नहीं कर पार्टी है अगर जो लोकल मुद्धों को कर रही तो वह कांगर्स पार्टी है रही क्राइम की बात हर्याना महराश के क्राइम को छोड़ दू नरे नर्मोदी जी की भती जी का जो निल्बया कांड याड नहीं जाते है और उन्हों के देखा है कि जितना हमें कूडा करकट मिला था संभालने को हमने उसको हटा कर एक स्वच राजनीती का सिस्टम अडॉप्त किया है और हम 75 पार के नारे की वज़ए से हम बाहर निकश जनेता के उपर ही हम छोड़ देते हैं कि जनेता ही डिसाइड करे क्योंकि किस तारिख वो दिन होगा जब जनेता के हाथ में ये अधिकार होगा कि कैसे वो किसी भी पार्टी के पक्ष में वोट करें और किसे वो नकार देती है 24 को हाला की पता चल जाएगा लेकिन जो है उनी मुद्दों पर आपको वोट करेगी इसी पॉजिटिव नोट के साथ आप सभी मेहमानों को बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुनने के लिए इस बड़ी बहस में बस इतना ही दीजे इजाज़त नमस्कार किसी में धारा 370 हजाने की हिमत नहीं किसानों की समझे की बाज कब करोगे मैं सस्तर पूजा में गोम न लिखता तो मुझे क्या लिखने जाए